जय जिनेन्द्र, जय महावीर। लास्ट वीडियो में मैंने दान के बारे में बताया था, दान का एक सुंदर सा स्तवन भी भेजा था। आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छा लगा होगा। उससे ही रिलेटेड मुझे यह टॉपिक लगा, इसलिए मैं ले रही हूँ। बहुत सुंदर टॉपिक है, anataray karma. प्रत्येक आत्मा में अनंत शक्ति है। उस आत्मशक्ति को प्रकट करने के लिए जो शक्ति चाहिए उसमें बाधा डालने वाला अंतराय कर्म है। अंतराय शब्द का अर्थ क्या है? विघ्न, बाधा, रुकावट, अड़चन आदि। जिस कर्म के उदय से जीव को दान, लाभ, भोग आदि विघ्न या बाधा उत्पन्न हो उसे अंतराय कर्म कहते हैं। आत्मा की अनंत वीर्य शक्ति का घात करने से यह कर्म घाती कर्म है। इस कर्म का स्वभाव, नेचर किसके समान है? कैशियर के समान है। जीव रूपी राजा के दान, लाभ, भोग आदि की इच्छा पूर्ति में रुकावट उत्पन्न करता है। तो अपन जानेंगे अंतराय कर्म के पांच भेद। सबसे पहला है दान अंतराय। अपने या दूसरे के कल्याण के लिए अपने अधिकार की वस्तु गुणी जनों आदि को देने हेतु त्याग करना दान कहलाता है। मैंने दान की डेफिनेशन डाली थी। अपने अधिकार की चीज़ जिसको ज़रूरत है उसको देना क्या है? दान कहलाता है। वही चीज़ फिर से कहती हूँ, दान की सामग्री पास में हो, गुणवान पात्र लेने के लिए सामने हो, दान का फल भी पता है आपको, दान की इच्छा भी है, फिर भी जिस कर्म के उदय से जीव को दान देने का उत्साह नहीं होता है उसे दान अंतराय कहते हैं। जैसे श्रेणिक राजा की दासी कपिला के पास देने योग्य सारी सामग्री उपलब्ध होने के बाद भी दान देने का आग्रह होने पर भी उसे दान देने का उत्साह नहीं था। सेकेंड वन है लाभ अंतराय। मनवांछित पदार्थ की प्राप्ति होना लाभ है, मतलब अपने को जो चीज़ की ज़रूरत है ना वह प्राप्त हो जाना। कर्म के उदय से उसे इष्ट वस्तु की प्राप्ति न हो उसे लाभ अंतराय कहते हैं, है ना। जिस कर्म के उदय से उसे इष्ट वस्तु की प्राप्ति न हो उसे लाभ अंतराय कहते हैं। ढंडन मुनि को छः महीने तक लाभ अंतराय के कारण गवेषणा करने पर भी निर्दोष आहार नहीं मिला। इसका कारण सर्वज्ञ प्रभु नेमिनाथ ने बताया। पूर्व भव में किसान के रूप में उन्होंने दिन भर बैलों की जोड़ी से बहुत परिश्रम कराया, किंतु आहार नहीं दिया। हम भी देखें ना, डेली रूटीन में कोई नौकर है अपने यहाँ पे, कोई काम करने वाला सर्वेंट है, तो हम उससे बहुत काम कराते हैं और उसको खाने के लिए देते भी नहीं है और पूछते भी नहीं है। तो ऐसा नहीं करना चाहिए। तीसरा है भोग अंतराय। जिन वस्तुओं का एक ही बार उपयोग होता हो उसे भोग कहते हैं, जैसे भोजन और पानी।
भोग के साधन उपलब्ध है, मनपसंद पदार्थ का सेवन करने की इच्छा भी है, त्याग नियम नहीं है, फिर भी जिस कर्म के उदय से जीव भोग वस्तु का भोग नहीं कर सकता है उसे भोग अंतराय कर्म कहते हैं। मम्मन सेठ ने पूर्व भव में एक मुनि को केसरिया मोदक का लड्डू बहराया। उसके जाने के बाद पड़ोसी के शब्दों से उसके भाव बदल गए। वह मुनि के पीछे भागा और मोदक लौटाने की मांग करने लगा। मुनि यह अंतराय देखकर लड्डू को मिट्टी में पलटा दिया। इस कर्म के फलस्वरूप मम्मन सेठ को अपार संपत्ति सामग्री मिली, किंतु भोग की शक्ति नहीं मिली। हम भी हमारी कोई फेवरेट चीज़ किसी को देते हैं और फिर से क्या करते हैं, पश्चाताप होता है और मांग लेते हैं, तो ऐसा नहीं करना है। फोर्थ वन, उपभोग अंतराय। जो वस्तु बार बार भोगी जा सक जाती है वह उपभोग कहलाता है। जो वस्तु को, जैसे मकान है, वस्त्र है, ऑर्नामेंट्स है, फर्नीचर्स है, उपभोग की सामग्री होते हुए भी जीव जिस कर्म के उदय से उस सामग्री का उपभोग कर न सके उसे उपभोग अंतराय कहते हैं। पवन्य जन्य को अंजना जैसी सुंदर सुकुमारी राजपुत्री पत्नी के रूप में मिली, किंतु उसे 22 वर्ष तक उपभोग करने का मन ही नहीं हुआ। बहुत सुंदर स्टोरी है, ये भी मैं आगे डालूंगी, आप पक्का देखना। पांचवा है फिफ्थ वन, वीर्य अंतराय। वीर्य यानी शक्ति, सामर्थ्य, पराक्रम, उत्साह, बल। जिस कर्म के उदय से किसी भी कार्य या तप, त्याग, आध्यात्मिक प्रवृत्तियों में मानसिकता होने पर भी उत्साह नाश रूप विघ्न उपस्थित होता है, उसे वीर्य अंतराय कहते हैं। मुनि स्थूलीभद्र जी के भाई श्रीयक मुनि का वीर्य anataray karma इतना प्रबल था कि वे एक दिन का उपवास करने में भी समर्थ नहीं थे। हम भी पर्युषण में पक्षी के दिन पूरी सामग्री अपने पास है, फिर भी हमारी इच्छा होती है हम एक उपवास करें, एक एकाशना करें, नहीं होती है ना, उसी की तरह। तो तत्वार्थ सूत्र कर्म ग्रंथ के अनुसार अंतराय कर्म बंध के कारण बताए हैं। सबसे पहला बताया है दान देने में रुकावट डालना। स्वयं दान तो देना भी नहीं, कोई दान देता हो ना उसे अच्छा नहीं मानना, किसी का दान देने में विघ्न करना, दान धर्म की निंदा करना इत्यादि से क्या होता है, दान anataray karma बनता है। तो हम ये सब चीज़ें नहीं करेंगे। दूसरा है लाभ में अंतराय डालना, किसी के लाभ में बाधा डालना, सौदा तुड़वा देना, संबंध समाप्त कर देना, किसी के भोजन में विघ्न डालना या दूसरों के सुख साधन प्राप्त होने में अंतराय डालने से लाभ anataray karma का बंध होता है। भोग अंतराय, किसी के खाने पीने आदि भोग में बाधा डालना, खाते समय बीच में से उठा देना, इत्यादि से क्या होता है, भोग anataray karma का बंध होता है। तो हम ये सब चीज़ें नहीं करेंगे। कोई खाना खाता रहा तो उसको खाना खाते खाते आज से बिल्कुल नहीं उठाएंगे। इस कर्मबंध से बचने के लिए भी उपाय बताए हैं। हम वो उपाय कर से करके कर्म बंधन से बच सकते हैं। सबसे पहला है, पशु पक्षी या मनुष्य जब खाते हो ना तो विघ्न नहीं डालना, उन्हें खाते खाते भगाना उड़ाना नहीं और न उनका भोजन छीनना। दूसरा, कोई किसी को भोजन देता हो ना तो उसे रोकना नहीं, है ना। अपना छोटा भाई बहन है, कोई भिखारी आए उसको रोटी देता रहा तो आप बोलना नहीं कि मत दो उसको, ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं बोलना। तीसरा, भोजन का तिरस्कार नहीं करना। ये तो हम डेली रूटीन में करते हैं। हमारी मम्मी अगर कुछ फेवरेट नहीं बनाई और कुछ अपने को पसंद नहीं है, कारले की सब्जी अगर वो है तो हम क्या करेंगे, उससे हेट करेंगे और जिद करेंगे दूसरी वस्तु खाने की। तो खाने की चीज़ पर तिरस्कार करने से भी कर्मबंध होता है। और चौथा है, दूसरों को प्रेम से भोजन कराना। मेरे दादाजी थे ना, सबको बैठा के भोजन कराते थे, उनको बहुत मज़ा आता था। आज भी मुझे उनकी बहुत याद आती है। पांचवा है, घर पर आए अतिथि भोजन किए बिना लौट न जाए, इसका ध्यान रखना। मेरे दादाजी वो बहुत ध्यान रखते थे, कोई भी घर पे आया बगैर खाना खिलाए कभी भी नहीं भेजते थे। हमने भी ध्यान रखना, कोई भी गेस्ट आए हमारे यहाँ तो उनको खाने का बोलना। छठा है, जो अपंग है, निर्बल है, रोगी है, वो जीवों को क्या करना, भोजन देना, उनको बिठा के खाना खिलाना। जैसे आपके मम्मी को टेम्परेचर है, बहुत बुखार आ गया, तो आप क्या करोगे, मम्मी को जाके आपके हाथ से खाना खिलाओगे। तो आज हमने जाना anataray karma और उसके पांच भेद: दान अंतराय, लाभ अंतराय, भोग अंतराय, उपभोग अंतराय, वीर्य अंतराय।
देखा आज के वीडियो में कैसी छोटी-छोटी बातें कर कर हम कर्मों की निर्जरा कर सकते हैं। सामायिक, प्रतिक्रमण, एकाशना, तप तो हम बाद में सीखेंगे, बाद में करेंगे। सबसे पहले हमको छोटी-छोटी बातें जीवन में अनुकरण करके कर्मों की निर्जरा करना है। खाने का तिरस्कार बिल्कुल नहीं करना है। मम्मी जो भी बनाती है हमको वो खाना है। और गाय और पशु पक्षी को खाना देना है, दाना देना है। और हमारे यहाँ कोई भी अतिथि आए तो उनका आदर और सत्कार करना है। ऐसे ही अच्छा विषय लेके फिर से मिलती हूँ अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय जिनेंद्र, जय महावीर।